हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Judicial exam watcher channel से मैं राजेश कुमार सोनी। आज limitation act 1963 से एमसीक्यू करेंगे और ये वो एमसीक्यूज हैं जो पिछले 20-25 सालों से लगातार जुडिशरी के एग्ज़ाम में जहाँ कहीं भी limitation act प्रिस्क्राइब्ड है ये पूछे गए हैं और अभी भी ये पूछे जा रहे हैं। तो limitation act से मैं तकरीबन 80 क्वेश्चन सिलेक्ट किया हूँ जो घुमा फिरा करके पूछे ही जाते हैं। अगर आपको ये 80 क्वेश्चन पता है तो आप ये मान के चलिए कि आपको limitation act तैयार है। और लगभग या तो यही, चूँकि जैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं मैंने वैसे ही लिखा है, कुछ भी फेरबदल नहीं किया है। और तमाम मटेरियल भी जो मार्केट में उपलब्ध है उनमें भी यही क्वेश्चन घुमा फिरा करके छापे गए हैं। तो चलिए एक वीडियो के माध्यम से मैं ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन करके एट्टी क्वेश्चन आपको दूंगा और आप ये तैयार कर लीजिएगा तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो आपसे बच जाए एग्जाम में। और यदि वो क्वेश्चन बचता है तो वो आपके कंफ्यूजन की वजह से ही बचेगा, अन्यथा क्वेश्चन नहीं बचेगा, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा सेक्शन नहीं है और कोई बहुत ज़्यादा टेक्निकलिटी नहीं है। जो थोड़ी बहुत टेक्निकलिटी है वो सेक्शन 12 से 18 के बीच में कुछ ज़्यादा है, उसके बाद फिर थोड़ा बहुत 18 से 24 के बीच में थोड़ा बहुत आपको मिलेगा, लेकिन वो आप हैंडल कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं अलग से वीडियो में चर्चा करता रहता हूं, तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जा कर के इससे संबंधित सारे वीडियो आप देख सकते हैं। जहां जैसा मुझे लगता है उस टॉपिक को लेकर के मैं वीडियो देता रहता हूं, तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के भी वीडियो चेक कर सकते हैं, अपने टॉपिक पर जो आप चाहते हैं वो वहाँ से देख सकते हैं।
अभी लेते हैं ये एमसीक्यूज। पहला एमसीक्यू है, मर्यादा अधिनियम लागू होते हैं तो कहाँ लागू होते हैं? पहला, सबिल, सभी सिविल कार्यवाहियों को, दूसरा, कुछ विशेष दांडिक कार्यवाहियों को भी, और तीसरा ए एवं बी दोनों, या फिर डी केवल ए सही है। तो आपको पता ही होगा ये, इसका आंसर आप सोच लीजिए, एक सेकंड में अगर आता है तो आप बता देंगे। तो इसका आंसर है सी। ये सभी सिविल कार्यवाहियों को तो लागू होता है अधिनियम, कुछ विशेष दांडिक कार्यवाहियों को भी लागू होता है। और ये आप सेक्शन ट्वेल्व में देख सकते हैं कि वहाँ पर डिक्री, जजमेंट, ऑर्डर तीनों की बात की गई है। तो आप समझते हैं कि ऑर्डर और जजमेंट दांडिक कार्यवाहियों में ही होते हैं, तो केवल वही एक सेक्शन नहीं है, और भी सेक्शन है। चलिए दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। मर्यादा अवरोध का अभिवचन पहली बार अपील के न्यायालय में केवल उसी अवस्था में किया जा सकता है जब, आपको बताना है कब। पहला, मर्यादा के प्रश्न के अवधारण के लिए आवश्यक तथ्य स्वीकृत हों। दूसरा, वे अभिवचनों के आधारों पर प्रत्यक्ष हों। तीसरा, ए एवं बी दोनों, और चौथा केवल बी। आपको बताना है इसका सही आंसर। तो मर्यादा अवरोध का अभिवचन पहली बार अपील के न्यायालय में केवल उसी अवस्था में किया जा सकता है जब मर्यादा के प्रश्न के अवधारण के लिए आवश्यक तथ्य स्वीकृत हो चुके हों और वे अभिवचनों के आधारों पर प्रत्यक्ष हों। तो इसका मतलब इसका आंसर सी है, इसका आंसर सी है, इसका आंसर सी होगा। मर्यादा अवरोध का अभिवचन पहली बार अपील के न्यायालय में केवल उसी अवस्था में किया जा सकता है जब।
जब मर्यादा के प्रश्न के अवधारण के लिए आवश्यक तथ्य स्वीकृत हो, ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और वे अभिवचनों के आधारों पर प्रत्यक्ष हों, ये दोनों ही कंडीशन बनती हैं, तब भी मर्यादा अवरोध का अभिवचन पहली बार अपील के न्यायालय में किया जा सकता है। तीसरा क्वेश्चन, परिसीमा अधिनियम लागू नहीं होता, तो आपको बताना है कहाँ कहाँ लागू नहीं होता। पहला, सभी दांडिक कार्रवाइयों में, तो आपको पता है कि सभी दांडिक कार्रवाइयों में लागू नहीं होता, लेकिन कुछ विशेष दांडिक कार्रवाइयों पे जरूर लागू होता है। दूसरा, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम से उत्पन्न चुनाव संबंधित कार्रवाइयों पर, तो चुनाव संबंधी कार्रवाइयों पर भी ये लागू नहीं होता है, याद रखना है। विवाह और तलाक संबंधी विधि के अंतर्गत वाद या कार्रवाई को भी ये लागू नहीं होता है। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी, सभी पर लागू नहीं होता है। ये जो तीनों ऊपर लिखे हुए हैं इनमें किसी में भी ये लागू नहीं होता है, ज़्यादातर यही पूछे गए हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चार लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। मैंने तो सर्च किया तो ये बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, किसी भी तरह से पूछा गया है लेकिन पूछा गया है। विहित काल के पश्चात संस्थित वाद, की गई अपील और किया गया आवेदन, ये तीनों चीजें विहित काल के पश्चात, प्रिस्क्राइब्ड पीरियड के पश्चात संस्थित वाद, की गई अपील और किया गया आवेदन खारिज कर दिया जाएगा, यद्यपि प्रतिरक्षा के तौर पर परिसीमा की बात ना उठाई गई हो। किस धारा में कहा गया है? तो ये बहुत पॉपुलर सेक्शन है, मुझे लगता है आपको याद होगा, और इसको तोड़ मरोड़ के घुमा फिरा करके सेक्शन थ्री को पूछा ही जाता है। तो सेक्शन रट लीजिए, काम आपका चल जाएगा, कैसे भी तोड़ेगा आपको सेक्शन थ्री याद आ जाएगा। तो ये तो सेक्शन थ्री में कहा गया है। तो यानी कि परिसीमा के तौर, प्रतिरक्षा के तौर पर परिसीमा की बात भले ही ना उठाई गई हो, लेकिन विहित काल के पश्चात कोई भी संस्थित किया गया वाद, की गई अपील या किया गया आवेदन न्यायालय खारिज कर देगा। ये धारा तीन में स्ट्रिक्टली कहा गया है। उसके बाद आपको अपवाद भी पढ़ने को मिलेंगे। तो अगर प्रिस्क्राइब पीरियड के बाद न्यायालय किसी भी मामले को ये किसी भी संस्थित कार्यवाही की कार्यवाही को चलाने की अनुमति देता है तो इसका मतलब वो अपवादों के अंतर्गत आता है। जो भी सेक्शन limitation act के अंतर्गत बताए गए हैं, जिनमें हमें छूट प्रदान की गई है, यदि वो मामला उन सेक्शन के अंतर्गत चला जाता है तब तो आपको प्रिस्क्राइब पीरियड के बाद भी कार्रवाई संस्थित करने का अवसर मिल जाएगा। अन्यथा धारा तीन में स्पष्ट कर दिया गया है कि अगर आप विहित काल के पश्चात कोई वाद संस्थित करते हैं, कोई अपील करते हैं या कोई आवेदन करते हैं तो वो खारिज कर दिया जाएगा। धारा तीन याद रहनी रहनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, परिसीमा का तर्क एक बार तय हो गया तो क्या होगा भाई, ये बताना है। अगर परिसीमा का तर्क एक बार तय हो गया तो पहला, यह पक्षकारों के बीच निश्चायक होगा यदि उसके विरुद्ध अपील नहीं किया गया या जब तक अपील में आपस्त नहीं हो जाता, तो यह पक्षकारों के बीच निश्चायक होगा यदि अपील नहीं की गई उसको लेकर के, या फिर अपील में वो परिसीमा का तर्क अपास्त नहीं हो जाता तब तक वो पक्षकारों के बीच निश्चायक होगा। दूसरा, धारा तीन पर प्रयाग न्याय का सिद्धांत अपवर्जित होगा। बिल्कुल ठीक, धारा तीन पर प्रयाग न्याय का सिद्धांत अपवर्जित होगा। तो इस तरह से जो सी नंबर का है, ए एवं बी दोनों या डी उपर्युक्त में से कोई नहीं, तो इसमें ए एवं बी दोनों होगा, आंसर सी होगा। तो याद रखिएगा, परिसीमा का तर्क यदि एक बार तय हो जाता है तो पक्षकारों के बीच में निश्चायक होता है जब तक या तो उसके संबंध में अपील नहीं की गई है या फिर अपील की गई है और उसे अपास्त कर दिया जाता है उस तर्क को, तो वो निश्चायक होता है, अदरवाइज नहीं होता है। धारा तीन पर प्रयाग न्याय का सिद्धांत लागू नहीं होता है। तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये जितने भी क्वेश्चन दे रहा हूँ आप इनमें फाइव स्टार रेटिंग कर सकते हैं। ये एट्टी क्वेश्चन आपको बिल्कुल समझ डालने हैं, रट डालने हैं। इन पर डिटेल वीडियो भी हैं और एमसीक्यू तो मैं दे ही रहा हूँ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। परिसीमा अधिनियम की धारा पाँच निम्न मामलों में प्रयोज्य होती है। ये भी बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत पूछा गया है, चाहे एमपी हो, झारखंड हो, यूपी हो, छत्तीसगढ़ हो, राजस्थान हो, बिहार हो, सब में देखा है मैंने इस क्वेश्चन को। तो परिसीमा अधिनियम की धारा पाँच निम्न मामलों में लागू नहीं होती या प्रयोज्य नहीं होती। पहला है वादों, अपीलों एवं आवेदनों पर, दूसरा है अपीलों एवं आवेदनों पर, तीसरा है अपीलों एवं वादों पर, डी केवल वादों पर। तो ये धारा पाँच आपको याद हो गया होगा, याद आ गया होगा कि यह वादों पर लागू नहीं होती, अपीलों एवं आवेदनों पर लागू होती है। तो जिसमें वाद है वो गलत है, जिसमें वाद नहीं है वो इसका आंसर सही हो जाएगा। तो आंसर बी इसका सही हो जाएगा। ये केवल अपीलों एवं आवेदनों पर लागू होती है। तो आपको याद रखना है कि धारा पाँच वादों पर लागू नहीं होती है, सीधी सी बात है। वाद दिख जाए धारा पाँच लागू नहीं करना है आपको। अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। परिसीमा अधिनियम की धारा पाँच निम्न समान नियमों का अपवाद है। तो अभी आपने देखा धारा तीन पढ़ लिया आपने। धारा तीन में पता चल गया कि विहित काल के अवसान पर यदि कोई वाद संसित किया जाता है, कोई अपील की जाती है, कोई आवेदन कर दिया जाता है तो वो खारिज कर दिया जाएगा। धारा तीन कहती है परिसीमा द्वारा वर्जन करती है किसी भी कार्रवाई का। धारा चार कहती है विहित काल का अवसान जब न्यायालय बंद हो। तो ये दोनों धारा का अपवाद धारा पाँच है, चूँकि वहाँ पर्याप्त कारण दे करके आप छूट पा सकते हैं अपनी कार्रवाई को विहित काल के, यानी कि परिसीमा काल के बाद यदि आप न्यायालय को संतुष्ट कर देते हैं और यह न्यायालय के विवेक पर निर्भर करता है कि वह आपको अनुमति देता है या नहीं देता है। लेकिन धारा पाँच परिसीमा अधिनियम के अंतर्गत धारा तीन और चार का अपवाद प्रस्तुत करती है। जहाँ धारा तीन में कहा गया है कि वाद खारिज कर दिया जाएगा, वहाँ धारा पाँच में कहा गया है कि यदि आप पर्याप्त कारण देते हैं, न्यायालय को संतुष्ट कर देते हैं, तो न्यायालय आपको कार्रवाई संसित करने की अनुमति दे सकता है। बशर्ते यह न्यायालय के विवेक पर ही पूर्ण रूप से निर्भर होगा कि वह आपको अनुमति देता है अथवा नहीं देता है। पर्याप्त कारण परिस्थितियों के ऊपर या परिस्थितियों के हिसाब से कोई भी और कुछ भी हो सकते हैं। ये परिस्थितियों पर निर्भर करता है कि उन परिस्थितियों के संबंध में पर्याप्त कारण उस उस पर्टिकुलर मैटर को लेकर के क्या हो सकता है। ये पर्याप्त कारण का एक छोटा सा डिटेल मैंने दिया समझाने के लिए, बाकी हम लोग वीडियो में धारा पाँच पढ़ेंगे, वहाँ पर पूरी तरह से इसको समझ लेंगे। धारा पाँच के अंतर्गत बहुत से ऐसे पर्याप्तकरण गिनाए भी गए हैं विभिन्न केस ला के माध्यम से, लेकिन वो कोई एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं है, वो मात्र एक गाइड गाइडिंग लिस्ट है जिससे आप समझ सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन में जो पूछा गया है उसकी बात कर लेते हैं कि परिसीमा अधिनियम की धारा पाँच निम्न समान नियमों का अपवाद है। तो धारा तीन, धारा चार और जो सी है वो कहता है ए एवं बी दोनों और डी कहता है केवल बी। तो हम इसमें सी में टिक करेंगे और इसका आंसर सी हो जाएगा। और ये धारा तीन और चार धारा पाँच के लिए, धारा तीन और चार का अपवाद धारा पाँच प्रस्तुत करती है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। परिसीमा अधिनियम की धारा पाँच के अंतर्गत पक्षकार कितने समय की देरी को स्पष्टीकृत करते हैं? ये फाइव स्टार से भी ऊपर के रेटिंग का क्वेश्चन है, एच एस वगैरह में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, या जब पेपर थोड़ा सा कठिन होता है तब ऐसे क्वेश्चन जरूर पूछ लिए जाते हैं। तो पक्षकार कितने समय की देरी को स्पष्टीकृत करेंगे परिसीमा अधिनियम की धारा पाँच के अंतर्गत आपको बताना है कितने समय की देरी को स्पष्टीकृत करना है उनको। तो पहला है परिसीमा के अवसान के पश्चात और आवेदन दाखिल करने की तिथि तक। दूसरा है परिसीमा काल समाप्त होने की तारीख तक आवेदन दाखिल करने की तिथि से पूर्व के समय का। आपको रीजनिंग लगाना है इसमें, आपको इन चारों को पढ़ करके अपनी रीजनिंग यूज करते हुए आंसर देना है। तीसरा है परिसीमा समाप्त होने के पश्चात और विलंब के समय तक। चौथा यानी कि डी है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर शायद आप समझ चुके होंगे। परिसीमा अधिनियम की धारा पाँच के अंतर्गत हमें जितने समय की देरी को स्पष्टीकृत करना होता है वह होता है परिसीमा के अवसान के पश्चात और आवेदन दाखिल करने की तिथि तक का जो गैप हुआ है, इस गैप का स्पष्टीकरण हमको देना होता है। तो इस तरह से इसका आंसर ए हो जाएगा।
तो ये five rating, five star rating से ऊपर क्वेश्चन मानिएगा, समझ लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। परिसीमा अधिनियम के अंतर्गत पक्षकार को परिसीमा काल समाप्त होने की तारीख तक, एक तो वो तारीख तक आवेदन दाखिल करने की तिथि से तिथि तक, आवेदन दाखिल करने की तिथि तक परिसीमा के अवसान के पश्चात और आवेदन दाखिल करने की तिथि तक का स्पष्टीकरण देना होता है। फिर से सुन लीजिए, परिसीमा अधिनियम के अंतर्गत किसी भी व्यक्ति को धारा पाँच के अंतर्गत पर्याप्त कारण का आधार लेने के लिए जो हम पर्याप्त कारण देंगे वो पर्याप्त कारण कितने समय के, के का होगा या कितने समय को स्पष्टीकरण करता होगा, तो वो परिसीमा जो आपको मिली है उसके अवसान के पश्चात और आवेदन दाखिल करने जिस तिथि में, जिस तारीख में आपने आवेदन दाखिल किया है उस तिथि तक का जो समय रहेगा इसको आपको स्पष्टीकरण करना होगा पर्याप्त कारण के द्वारा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, विलंब की माफी के लिए पर्याप्त कारण नहीं है। तो विलंब की माफी के लिए पर्याप्त कारण नहीं है, यानी कि आपको विलंब की माफी के लिए वो कारण बताना है जो पर्याप्त नहीं है। तो पहला है वकील द्वारा गलत सलाह, दूसरा है निर्धनता, तीसरा है अधिवक्ता द्वारा सद्भावनापूर्वक की गई भूल, चौथा है प्रतिलिपियां प्राप्त करने में विलंब। सभी पर्याप्त कारण हैं, इनमें से कौन सा सही है आपको बताना है। तो वकील द्वारा गलत सलाह यदि आपको मिल गई है, निर्धनता है, अशिक्षा है, अज्ञानता है आपके पास, तो पर्याप्त कारण हो जाएगा। अगर गलत सलाह मिल गई है वकील द्वारा तो भी पर्याप्त कारण हो जाएगा। अधिवक्ता द्वारा सद्भावनापूर्वक अगर कोई भूल कर दी गई है तो भी पर्याप्त कारण हो जाएगा। जो आप प्रतिलिपियां प्राप्त करने में आपको विलंब हुआ है, अनावश्यक समय लगा है, वो भी पर्याप्त कारण हो जाएगा। तो इस तरह से ये सभी पर्याप्त कारण है। तो इसका आंसर हो जाएगा ई। तो धारा पाँच के लिए आप वीडियो देख सकते हैं, उसमें डिटेल से बताया गया है। और ये केवल एमसीक्यू बनाने के लिए तीन चार कारण यहाँ पर दिए गए हैं, और भी बहुत से कारण हैं केसला के माध्यम से सेक्शन फाइव के अंतर्गत हम लोग पढ़ते हैं। फिर भी विशेष मामले को लेकर विशेष परिस्थितियों के हिसाब से पर्याप्त कारण होता है और वो पर्याप्त कारण आपको देना होता है जो उस समय का स्पष्टीकरण दे पाए जब आपका परिसीमा का अवसान हुआ है और उस तिथि तक का देना होता है जिस तिथि में आपने आवेदन किया है। उस बीच के समय के स्पष्टीकरण करने के लिए आपको पर्याप्त कारण देना होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, विलंब की माफी के लिए पर्याप्त कारण नहीं है। तो आपको बताना है विलंब की माफी के लिए पर्याप्त कारण नहीं है। इसके पहले आपने क्वेश्चन नाइन देखा जिसमें सभी पर्याप्त कारण हैं। अब आपको बताना है इसमें पर्याप्त कारण नहीं है। तो विलंब की माफी के लिए पर्याप्त कारण नहीं है। पहला ए अशिक्षा, दूसरा न्यायालय की ओर से देरी, तीसरा ए एवं बी दोनों, डी केवल ए। तो अशिक्षा भी पर्याप्त कारण है और न्यायालय की ओर से यदि देरी की गई है, विलंब किया गया है तो भी ये पर्याप्त कारण माना गया है केस लॉ के अंतर्गत। इस तरह से इसका आंसर सी हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन जो थोड़ा सा ट्रिकी होते हैं, कोई ऐसा एक अल्टरनेटिव रख दिया गया जिसको हमने या तो पढ़ा नहीं है, यदि पढ़ा है तो उसको पढ़कर हम कंफ्यूज हो रहे हैं कि प्रतिलिपियाँ प्राप्त करने में विलंब या न्यायालय की ओर से देरी, तो इनमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। इनको आप या तो लाइन से इनकी लिस्ट बना लीजिए या अपना आप रीजनिंग यूज कर लीजिए, जो सेक्शन फाइव को पढ़ने के बाद पता चलती है। अगला क्वेश्चन है, धारा पाँच के अर्थ में विलंब का पर्याप्त कारण है। अब आपको यहाँ बताना है, अभी तक पूछा है नहीं है नहीं है, तब उसमें थे सभी हैं, अब इसमें पर्याप्त कारण है, कुछ गिनाए गए हैं। तो धारा पाँच के अर्थ में विलंब का पर्याप्त कारण यानी कि सफिशिएंट काज है। तो कारावास सफिशिएंट काज है, बीमारी भी सफिशिएंट काज है, दोष पूर्ण वकालतनामा भी सफिशिएंट काज है, विधि की अज्ञानता भी कुछ केस लॉ में सफिशिएंट काज माना गया है। और ई नंबर है उपर्युक्त सभी, तो इसका आंसर भी ई हो जाएगा, उपर्युक्त सभी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। अब हम सेक्शन सिक्स, सेवन और एट की बात करेंगे। अभी तक हमने सेक्शन थ्री और फाइव की बात करी है, उससे जितने भी एमसीक्यू निकल सकते थे, आ, मिल सकते थे अलग-अलग पेपरों में और मटेरियल में, वो मैंने इकट्ठा कर दिए हैं। अब सेक्शन सिक्स की बात करते हैं। विधिक निर्योग्यता यानी कि लीगल डिसेबिलिटी नहीं है। तो जो लीगल डिसेबिलिटी है उसमें तीन तरह की तो गिनाई गई हैं, चौथी तरह की इस, इसमें दी गई है जो कि उसमें नहीं है सेक्शन सिक्स में। तो अवयस्कता पहला, दूसरा विकृत चित्त, तीसरा जड़ता या मूढ़, और चौथा है डी दिवालियापन। तो सेक्शन सिक्स के अंतर्गत दिवालियापन लीगल डिसेबिलिटी नहीं है, अवयस्कता है, विकृत चित्तता है, जड़ता या मूढ़ता है। तो आंसर हो गया डी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। अच्छा क्वेश्चन है। धारा छः पर सीमा अधिनियम अधिनियम को प्रयोज्य होता है, यानी कि धारा छः पर सीमा अधिनियम की प्रयोज्य होती है। कहाँ प्रयोज्य होती है? वाद में, डिक्री के निष्पादन के लिए आवेदन में, या फिर ए एवं बी दोनों इसका आंसर हो सकता है, या डी उपर्युक्त में से कोई नहीं ये आंसर हो सकता है। तो धारा छः जो लीगल डिसेबिलिटी की बात करती है वह वाद में एवं डिक्री के निष्पादन के लिए आवेदन में दोनों में प्रयोज्य होती है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी। तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। जब पेपर थोड़ा सा ट्रिकी होता है तब इस तरह के क्वेश्चन पूछने की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए मेरी सलाह है कि आप हर तरह के, हर लेवल के क्वेश्चंस को ध्यान में रखिए और अपनी रेटिंग ज़रूर करते रहिए क्वेश्चंस पे। जब भी कभी एमसीक्यू पढ़िए तो अपनी रेटिंग ज़रूर कर लीजिए और रेटिंग के हिसाब से उनको आप उलटिए पलटिए देखिए, उन पर ध्यान दीजिए तो गलत नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, धारा छः के अंतर्गत विधिक निर्योग्यता किसे प्राप्त है? फाइव स्टार रेटिंग से ऊपर क्वेश्चन है। धारा छः के अंतर्गत विधिक निर्योग्यता किसे प्राप्त है? पहला, निर्योग्यता से ग्रस्त व्यक्ति द्वारा लाए जाने वाद, यानी कि निर्योग्यता से ग्रसित उस व्यक्ति को होना चाहिए जिसे वाद लाना है। दूसरा, जिस व्यक्ति के विरुद्ध वाद लाया जा सकता है। तीसरा, ए एवं बी दोनों। डी चौथा, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो धारा छह के अंतर्गत बहुत स्पष्ट रूप से कहा गया है कि विधिक निरोगता उस व्यक्ति को प्राप्त है जिसके द्वारा वाद लाया जाना है, न कि जिसके विरुद्ध वाद लाया जाना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, इसका आंसर हो जाएगा ए। तो ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। उस व्यक्ति को विधिक निरोगता से ग्रसित होना चाहिए और धारा छः के अंतर्गत उस धारा छः का लाभ उसी व्यक्ति को मिलेगा जिस व्यक्ति को वाद लाना है और वह किसी विधिक निरोगता से ग्रसित हो गया है या ग्रसित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। एक व्यक्ति एक निर्योग्यता से ग्रस्त है, निर्योग्यता के अंत होने से पूर्व दूसरी निर्योग्यता से ग्रस्त हो जाता है, वाद या आवेदन दाखिल किया जा सकता है। तो पूछा जा रहा है कि एक व्यक्ति है जो एक निर्योग्यता से ग्रस्त है और पहली निर्योग्यता समाप्त नहीं हो पाती और वह दूसरी निर्योग्यता से ग्रस्त हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में वह वाद या आवेदन कब दाखिल कर सकता है? पहला, पहली निर्योग्यता के अंत के बाद, दूसरा दोनों निर्योग्यताओं के अंत के बाद, तीसरा है दूसरी दूसरी निर्योग्यता के अंत होने के बाद, चौथा है उपर्युक्त में से कोई नहीं। यानी कि वह व्यक्ति पहली निर्योग्यता के अंत के बाद वाद दाखिल कर सकता है या दोनों निर्योग्यताओं के अंत के बाद वाद दाखिल कर सकता है या फिर केवल दूसरी दूसरी निर्योग्यता के अंत होने के बाद दाखिल कर सकता है या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो धारा छः के अंतर्गत स्पष्ट कर दिया गया है कि जब व्यक्ति दोनों निर्योग्यताओं से निजात पा जाएगा, यानी कि दोनों निर्योग्यताओं का अंत हो जाएगा, उसके बाद वो वाद दाखिल कर सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी।
यानी कि अगर कोई व्यक्ति है वो किसी निर्योग्यता से ग्रसित है और वह निर्योग्यता उसकी समाप्त नहीं हो पाती और वह दूसरी निर्योग्यता से भी ग्रसित हो जाता है, और तो ऐसा व्यक्ति अपना वाद या आवेदन दाखिल कब कर सकता है? तो वो जब उसकी दोनों निर्योग्यताओं का अंत हो जाएगा उसके बाद से वो आ, अपना वाद या आवेदन दाखिल कर सकता है। यानी कि जब जब तक उसकी निर्योग्यताएं चालू रहेंगी जब तक परिसीमा काल बंद रहेगा, स्थगित रहेगा, ऐसा धारा छः बताती है। जैसे ही उसकी निर्योग्यताएं समाप्त हो जाएंगी वैसे ही वो परिसीमा काल शुरू हो जाएगा, ऐसा धारा छः समझाती है। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति निर्योग्यता से ग्रसित है, निर्योग्यता के अंत होने के पश्चात वाद या आवेदन दाखिल नहीं करता है और कुछ दिन बाद वह मर जाता है। मृतक का विधिक प्रतिनिधि वाद या आवेदन दाखिल कर सकता है। यह क्वेश्चन भी फाइव स्टार रेटिंग से ऊपर का क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चनों पर आपको ध्यान देना चाहिए। एक व्यक्ति निर्योग्यता से ग्रसित है, निर्योग्यता के अंत होने के पश्चात वाद या आवेदन दाखिल नहीं करता है, यानी कि निर्योग्यता से ग्रस्त था, उसकी निर्योग्यता भी समाप्त हो गई, निर्योग्यता जैसे समाप्त हुई परिसीमा काल शुरू हो गया, लेकिन वो वाद या आवेदन दाखिल नहीं करता है और कुछ दिनों बाद वह मर जाता है, तो उस मृतक का विधिक प्रतिनिधि वाद या आवेदन दाखिल कर सकता है। तो उसको कितना समय मिलेगा वाद या आवेदन दाखिल करने का? तो पहला है मृत्यु के पश्चात उसी समय के भीतर जितने उस व्यक्ति को अन्यथा उपलब्ध होता यदि उसकी मृत्यु ना हुई होती। दूसरा है उसकी मृत्यु से वाद या आवेदन के लिए विहित काल के भीतर। तीसरा है ए एवं बी दोनों। चौथा है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो देखिए इसमें बताया गया है कि ऐसा विधिक प्रतिनिधि उतने समय के भीतर वाद या आवेदन दाखिल कर सकता है जितना समय उस व्यक्ति को अन्यथा मिलता यदि उसकी मृत्यु न हुई होती। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, उस व्यक्ति को जो विधिक निर्योग्यता से ग्रसित था उसकी निर्योग्यता समाप्त हो गई, उसके पास जो काज ऑफ एक्शन था, मान लेते हैं कि उस काज ऑफ एक्शन के लिए उसके पास समय सीमा तीन वर्ष का था कि तीन वर्ष के अंदर वो अपना वाद आवेदन दाखिल कर सकता है। अब पता चला कि आ, वो एक साल बाद उसने वाद आवेदन दाखिल ही नहीं किया, एक साल गुजर गया, एक साल के बाद उसकी मृत्यु हो गई। तो अब जो विधिक प्रतिनिधि है, जिसे उस मृतक का जो विधिक प्रतिनिधि है, अब वाद या आवेदन वो उतने समय के भीतर दाखिल कर सकता है जितना समय उस परिसीमा काल में बचा है। तो अगर तीन साल का था, अब वो एक साल तक तो कुछ नहीं किया, उसके बाद मृत्यु हो गई, मान लीजिए डेढ़ साल पूरे हो गए, तो अब इस विधिक प्रतिनिधि को मात्र डेढ़ साल ही मिलेंगे उस वाद या आवेदन को दाखिल करने के लिए। ऐसा समझते हैं इसको। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। तो ये बात एकदम से क्लियर हुई कि अगर कोई व्यक्ति है जो किसी विधिक निर्योग्यता से ग्रसित है और उसकी निर्योग्यता समाप्त भी हो जाती है, उसके पास काज ऑफ एक्शन तो विधिक निर्योग्यता से, जब विधिक निर्योग्यता से ग्रसित हुआ था उसके पहले ही उसके पास उपलब्ध हो गया था। अब वो विधिक निर्योग्यता से ग्रसित हो गया, वाद आवेदन दाखिल नहीं कर पाया, कोई बात नहीं, समय सीमा स्थगित रहा। अब उसकी धीरे धीरे करके विधिक निर्योग्यता समाप्त हो गई। अब जैसे ही समाप्त हो गई तो जो परिसीमा काल स्थगित था वो वो शुरू हो गया, वो चालू हो गया। अब विधिक निर्योग्यता समाप्त होने के बाद भी उसने कोई आवेदन वाद दाखिल नहीं किया, समय सीमा चल रहा है। तो यहाँ पर जितना समय सीमा शेष बचा होगा उस व्यक्ति के लिए जिसकी मृत्यु हो गई है, उतना ही समय सीमा इसके विधिक प्रतिनिधि को मिलेगा वाद या आवेदन दाखिल करने के लिए। कहने का मतलब है कि विधिक प्रतिनिधि को कोई अलग से परिसीमा काल उपलब्ध नहीं होगा, उसको कोई छूट नहीं मिलने वाली है, उसको उतना ही समय मिलेगा जितना उसको मिलता यदि वो उसकी मृत्यु न हुई होती। स्पष्ट कर दिया सेक्शन के अंतर्गत। ये भी क्वेश्चन बहुत पॉपुलर है, बहुत बार पूछा गया। Section three, section nine, section five, ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो कितनी बार ना रिपीट किए गए होंगे, मैं काउंट नहीं कर पाया।
क्वेश्चन है, जहाँ की एक बार समय का चलना प्रारंभ हो जाता है वहाँ वाद संसित करने या आवेदन करने की किसी पश्चातवर्ती निर्योग्यता से वह नहीं रुकता है, कहा गया है। किस धारा में कहा गया है? तो अभी आपने सेक्शन सिक्स पढ़ा, लीगल डिसेबिलिटी के संबंध में पढ़ा, लेकिन वो लीगल डिसेबिलिटी पश्चातवर्ती नहीं है, तभी वो सेक्शन सिक्स में है। यहाँ पर अभी आपने एग्जाम्पल एग्जाम्पल पढ़ा कि एक व्यक्ति है जो विधिक निर्योग्यता से ग्रसित है और उसकी विधिक निर्योग्यता समाप्त हो जाती है, समय जो परिसीमा काल है वो भी शुरू हो जाता है। अब यदि परिसीमा काल शुरू हो गया, इसके बाद कोई भी निर्योग्यता से वो ग्रसित होता है, तब ऐसी स्थिति में परिसीमा काल नहीं स्थगित किया जाएगा। धारा नौ इस बात को कहती है। तो इसका आंसर हो जाएगा धारा नौ, जो कि पश्चातवर्ती निर्योग्यता से संबंधित है। तो यदि एक बार समय का चलना प्रारंभ हो गया तो वहाँ वाद या वाद या आवेदन संसित करने के लिए यदि कोई निरुक्ता उपस्थित हो जाती है आपके सामने, तो उसकी वजह से समय का चलना नहीं रुकेगा। ये धारा नाइन में बताया गया है। धारा नाइन में चार कारण बताए गए हैं, वो आप वीडियो में जब धारा नाइन का आप प्लेलिस्ट में जाएंगे मिल जाएगा, वहाँ आप देख सकते हैं कि ऐसा क्यों। तो सेक्शन नाइन में सिर्फ इतना ही याद रखना है कि वो पश्चातवर्ती नियुक्ता से संबंधित है और वो कहती है कि यदि एक बार समय का चलना प्रारंभ हो जाता है तो वहाँ वाद संस्थित करने या आवेदन करने की किसी पश्चातवर्ती नियुक्ता से नहीं रुकता है, वो समय नहीं रुकता है, यानी कि समय का चलना प्रारंभ ही रहता है, बना रहता है, वो रुकता नहीं है। और यहाँ पर जो निरुक्ता है वाद या आवेदन संस्थित करने की निरुक्ता से आशय है सेक्शन नाइन का। क्वेश्चन नंबर एट्टीन, जब एक बार समय की गणना शुरू की जाती है तो वह बराबर चलती रहती है, यह चलती रहेगी इस नियम के अपवाद। तो यानी कि सेक्शन नाइन कहता है कि एक बार समय का चलना शुरू हो जाता है या समय की गणना शुरू हो जाती है तो वो बराबर चलती रहेगी। इस नियम के अपवाद हैं, तो इस नियम के अपवाद हैं, आपको बताना है। पहला है ऋणी के प्रशासन पत्र, दूसरा है अकिंचन के वाद में समय, तीसरा है जब वाद दायर किए जाने को रोकने के लिए कोई व्यादेश प्राप्त कर लिया गया हो, उपर्युक्त सभी। तो इसमें बताना है कि इस नियम के कोई अपवाद हैं तो एक बार समय की गणना शुरू हो जाती है तो वो बराबर चलती रहेगी। इस नियम के अपवाद ये सभी हैं, इनमें ये नियम लागू नहीं होता है। इसका आंसर डी हो जाएगा। तो इसमें और भी हैं कुछ, लेकिन ये चूँकि अल्टरनेटिव्स रूप में यहाँ पर दिए गए हैं तो दो ही तीन दिए गए हैं, बाकी आपको वीडियो में मिल जाएंगे। इसमें कुछ और भी अपवाद हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, धारा पाँच के अंतर्गत न्यायालय निम्नलिखित वर्ग के मामलों में अवधि सीमा का विस्तार नहीं कर सकता। इसको इस तरह से भी पूछा गया है, क्योंकि इसके पहले पूछा गया कि धारा पाँच किन मामलों में या किन कार्यवाहियों में प्रयोज्य नहीं होती, उसी बात को यहाँ पर पूछ लिया गया। धारा पाँच के अंतर्गत न्यायालय निम्नलिखित वर्ग के मामले में अवधि सीमा का विस्तार नहीं कर सकती। तो सिंपल बात है कि धारा पाँच अपील और आवेदन पर तो लागू होती है, लेकिन वादों पर लागू नहीं होती है। इसलिए धारा पाँच वादों के संबंध में अवधि सीमा का विस्तार नहीं कर सकती, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी। तो क्वेश्चन पूछने का मात्र ढंग है, इसलिए इस क्वेश्चन को इसमें रिपीट किया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, न्यासियों तथा उनके प्रतिनिधियों के विरुद्ध वाद से संबंधित धारा आपको बताना है। ये भी पूछा गया है, केवल धारा ही पूछी गई है इसके संबंध में। अभी तक जितनी बार ये क्वेश्चन मिला है हूबहू इसी तरह मिला है। इस न्यासियों तथा उनके प्रतिनिधियों के विरुद्ध वाद से संबंधित धारा, बस इतना ही पूछा गया है, या न्यासियों से संबंधित धारा, यानी इसको इसी तरह से ही पूछा गया है। जहाँ कहीं भी मुझे मिला है, जितनी बार भी मुझे मिला है, इसी रूप में मिला है, इसी फ्रेम में मिला है। तो इसका जो सेक्शन है वो टेन है। आप इस सेक्शन टेन भर याद रखिए, बस इतना ही महत्वपूर्ण है। तो इस तरह से ये ट्वेंटी क्वेश्चन इस वीडियो में कंप्लीट होते हैं।
इस तरह के मैं अभी आपको ट्वेंटी ट्वेंटी करके ये वीडियो दूंगा, जिससे आपका limitation act पूरी तरह से कवर हो जाएगा। जितनी चतुराई से क्वेश्चन पूछे गए हैं, पूछे जा सकते हैं, वो सारे तरह के क्वेश्चंस को मैं इसमें कलेक्ट करके, कलेक्शन बना करके आपको दे रहा हूँ। अगर मात्र आप वीडियो ही देख लेते हैं तो आपका limitation act रिवाइज हो जाएगा, एक तरह से पूरा का पूरा रिवाइज हो जाएगा। क्योंकि जितना भी ऐसा जगह है इस एक्ट के अंतर्गत जहाँ से क्वेश्चन निकल सकते हैं, निकाले जाते हैं, वो लोग निकालते हैं, वो सारी जगहों पे को मैं टच कर रहा हूँ इन वीडियो में। तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ज़रूरत समझते हैं तो कमेंट भी करें, जवाब देना मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन कमेंट आपको करना है। वीडियो कैसा लगा ये भी आप बताइए, अच्छा लगेगा मुझे। धन्यवाद।